हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज आप सभी के साथ मैं शेयर करूँगी कि फ़िश को कैसे साफ़ करते हैं, कैसे क्लीन करते हैं। ये rohu fish मैंने लिया है, लगभग डेढ़ के जी ये rohu fish है एंड एकदम फ्रेश मछली है ये। आप देख सकते हो, कहते हैं सभी लोग कि जो फ़िश में ज़्यादा आपको ब्लड निकलता है कट करते वक्त वो फ्रेश होते हैं एंड वो ज़्यादा देर से मरे हुए नहीं होते हैं। तो ये एकदम फ्रेश मछली है। तो इस तरह से बड़े बड़े पीसेस में मैंने कट करवाया है। इसके जो टेल्स हैं ना, इसका मैं कट करवा दी हूँ, फिफ्टी परसेंट मैंने कट करवा दिया है। और ये देखिए इतने बड़े बड़े पीसेस हैं। तो इसे अच्छे से हम क्लीन करेंगे। एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट भी आपके साथ शेयर करूँगी जिससे आपका फ़िश एकदम स्मेल हंड्रेड परसेंट चला जाएगा। सबसे पहले फ़िश को आपको एक बर्त-, बड़े से बर्तन में आपको ढाल लेना है और पानी के नीचे रख के इसको हाथों से अच्छे से मिक्स करते हुए आपको सारा जो ब्लड है ना वो निकाल लेना है पहले। तो दो से तीन दफ़ा पानी डाल के इसे अच्छे से सारा ब्लड निकाल लीजिए। देखिए एकदम फ्रेश मछली है, देखने से ही आपको पता चल रहा होगा कि इसमें ज़्यादा ब्लड निकल रहा है, यानी वो फ़िश आपको फ्रेश होती है। तो पानी डाल के मैंने सारा ब्लड इसका धो दिया है। उसके बाद एक इंग्रेडिएंट मैं इसमें ऐड करूँगी, नमक। नमक डालने से जो फ़िश का जो गंदगी है वो अच्छे से निकल जाता है। तो एक चम्मच, बड़े चम्मच से मैंने नमक डाल दिया है। उसके बाद उसी बर्तन में मैं पानी डाल दूँगी, पूरा फुल कर दूँगी और फ़िश को इसी में मैं छोड़ दूँगी और एक एक फ़िश के पीसेस को निकाल कर मैं क्लीन करूँगी। क्लीन कैसे करना है, एकदम देसी स्टाइल में मैं क्लीन करने वाली हूँ। किसी भी चीज़ का आपको एक्स्ट्रा ज़रूरत नहीं पड़ेगा, बट ये सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे बेस्ट तरीका है आपको फ़िश क्लीन करने का। तो ये है सिलबट्टा। अगर आपके पास सिलबट्टा नहीं है तो बड़े से आपको पत्थर लेने हैं जो आपको रब करना है फ़िश को उसी पे। तो ये एकदम खुरदरा है आपको सिलबट्टा और एक एक पीस उठाना है। और आपको जो फ़िश के जो आपको स्किन होते हैं उसमें बहुत गंदगी होती है, तो इसको इस तरह से रब करते हुए सिलबट्टे पे हमें क्लीन करना होगा। बहुत सारे लोग, मैं वीडियोस बहुत देखी हूँ एंड मैं ट्राई भी कर चुकी हूँ कि बहुत सारे लोग आटा डाल के आपको फ़िश क्लीन करते हैं, बट फ्रेंड्स मैंने भी यूज़ किया है, आटा से क्लीन बिल्कुल भी नहीं होता है, इसका स्मेल नहीं जाता है। तो वो एकदम मैं यूज़ नहीं करती हूँ। एक दफ़ा ही मैंने यूज़ किया तो उसके बाद मैंने यूज़ नहीं किया। एकदम देसी स्टाइल में फ़िश को जब तक आप क्लीन नहीं कीजिएगा उसका स्मेल रह जाएगा एंड फ़िश जो है अच्छी नहीं बनेगी टेस्ट में। तो इस तरह से इसकी फ़िश की जो मुंडी है ना वो मैंने हाफ हाफ नहीं कट करवाया है, बट इसको क्लीन बहुत अच्छे से करना है। आपको सिलबट्टे पे इस तरह से पानी डाल के उसको रब करते जाना है ताकि इसको जो है ना स्टिकीनेस होता है, आपको एकदम आपको स्लिपरी वाला टेक्सचर होता है जो आपको फ़िश की हेड होता है, तो उसको अच्छे से रब करते हुए जब तक वो एकदम नॉर्मल नहीं हो जाता एकदम रब करते जाना है, क्योंकि वो जो स्लिपरी वाला टेक्सचर होता है ना वो गंदगी होती है। तो ब्लैक ब्लैक जो आपको दिख रहा है उसे भी अच्छे से साफ़ करना होगा। अगर आप फ़िश के आपको गिल्स निकलवा चुके हैं तो अच्छी बात है, बट अगर गिल्स नहीं निकले हैं उसके तो मजबूत हाथों से इस तरह से आपको गिल्स निकालना होगा। मैंने गिल्स निकलवा दिया है, बट उंगलियों से अच्छे से आपको रब करते हुए मुंडी में हाथ लगा के आपको पानी डालते हुए रब करना है ताकि थोड़ा भी ब्लड नहीं रहे, थोड़ा भी गंदगी नहीं रहे, क्योंकि आपको एक फ़िश का हेड ही वैसा है जो क्लीन अच्छे से नहीं होगा तो टेस्ट बिल्कुल भी नहीं अच्छा आएगा। एंड जो फ़िश का जो माउथ है ना, वहाँ पे एकदम आपको स्लिपरी वाला टेक्सचर होता है, तो उंगलियाँ डाल डाल के इसे अच्छे से क्लीन करना है पानी डालते हुए, क्योंकि फ़िश खाना एक अलग चीज़ है बट उसकी सफाई जब तक अच्छे से नहीं होगी तो फ़िश करी भी हमारा अच्छा नहीं बनेगा, टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो इसी तरह से सभी पीसेस को सिलबट्टे पे आपको रगड़ रगड़ के रब करते हुए धो लेना है ताकि जो फ़िश के जो स्किन होते हैं ना, उसमें भी हार्ड वाला एक टेक्सचर होता है, वो निकालना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसी तरह से रब करते हुए फ़िश को अच्छे से क्लीन कर लेना है और जब तक अच्छे से आप सिलबट्टे पे क्लीन नहीं करेंगे फ़िश अच्छा नहीं बनेगा। आप इसमें चाहें तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं क्लीन करते वक्त, या फिर अगर आप विनेगर यूज़ कर रहे हैं तो एक चम्मच विनेगर भी डाल दीजिए, इससे भी स्मेल चला जाएगा। बट नमक बहुत बेस्ट है, नमक डाल के क्लीन करने की बात ही कुछ और होती है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो फ़िश की है ना पेटी है, इसमें जो ब्लैक ब्लैक आपको दिख रहा है ना, वो हटाना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो फ़िश करी या फिर फ़िश फ्राई हमारा एकदम कड़वा बन जाता है। फ़िश की जो पेटी है ये खाने में तो अच्छा लगता है क्योंकि इसमें बहुत बड़े बड़े कांटे होते हैं और बहुत ईजिली निकल जाता है, बट इसकी सफाई बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह से ब्लैक ब्लैक जितना भी है आपको अच्छे से हाथों से नाइफ़ से हटा लेना है, तभी फ़िश की अच्छे से सफाई हो पाएगी एंड फ़िश जो है बहुत ही परफेक्टली क्लीन हो पाएगा। ऐसा नहीं है आटा डाल के आप क्लीन कर लीजिए फटाफट, नहीं, फ़िश धोने में तो टाइम लगता ही है। एंड ये जो फ़िश के जो पीसेस हैं इसमें भी बीच बीच में कहीं कहीं आपको गंदगी है तो उसे भी हाथों से अच्छे से निकाल लेना है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको इसका स्मेल नहीं होना चाहिए, तो जब तक आप पाँच से छः दफ़ा पानी से इसको क्लीन करने के बाद भी धोना होगा। तो फ्रेंड्स इतना तो मैंने धो लिया, सारे पीसेस को मैंने रब कर लिए हैं, इसके फ़िश का हेड भी अच्छे से क्लीन कर लिया है, पानी एकदम वाइट हो चुका है, आप देख सकते हैं। बट एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालना ज़रूरी है जिससे फ़िश का स्मेल हंड्रेड परसेंट चला जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं इसमें ऐड करूँगी आपको हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने से फ्रेंड्स ये आपको फ़िश का स्मेल एकदम चला जाता है, किसी नींबू का रस डालने की ज़रूरत नहीं है, कोई आटा डालने की ज़रूरत नहीं है। और एक चम्मच मैं इसमें ऐड करूँगी और एक चम्मच नमक। नमक मैंने पहले भी ऐड किया था, अभी भी ऐड कर रही हूँ ताकि फ़िश का स्मेल जो है ना एकदम चला जाएगा एंड फ़िश फ्राई हमारी एकदम अमेजिंग सी बनकर रेडी होगी। तो इस तरह से पानी डालना है और हाथों से अच्छे से फ़िश को रब करना है ताकि इसका स्मेल चला जाए, अच्छे से क्लीन हो जाएगा। और हल्दी वाला पानी में इसे धोने के बाद मैं दो से तीन पानी इसे और धोऊंगी, यानी टोटल मैंने सात से आठ आपको पानी इसे अच्छे से वॉश किया है फ़िश की गंदगी निकालने के बाद, तभी अच्छे से हमारा फ़िश क्लीन होगा। एंड फ्रेंड्स ये फ़िश जो है परफेक्टली अच्छे से क्लीन हो चुका है। अब मैं इसे एक पानी और धोऊंगी, उसके बाद fish
परफेक्टली क्लीन हो चुका है। अब मैं इसको रोहु फिश फ्राई बनाऊंगी। तो उसके लिए मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है, हरी मिर्च का पेस्ट डाल देना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी रेड चिली पाउडर, तीखी वाली लाल मिर्च है ये। एंड ये है आपको काली मिर्च पाउडर, उसके बाद धनिया पाउडर और सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट मैं इसमें ऐड करूँगी जो है सरसों का पाउडर। यानी आप सरसों का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हो एंड सब सरसों का पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। हल्दी पाउडर ऐड कर देना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक मैंने धोते वक्त भी फ़िश को डाला था तो नमक हिसाब से ही डालें क्योंकि फ़िश ने जो नमक थोड़ा एब्जॉर्ब तो कर ही लिया होगा। मस्टर्ड ऑयल डालना है और इसको अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है ताकि मसाले जो हैं फ़िश में अच्छे से कोट हो जाएंगे। तो फ़िश फ्राई हमारी बहुत ही अमेजिंग बनेगी। तो तेल गरम हो चुका था, मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है। जब भी आप फ़िश बनाइए फ्रेंड्स तो मस्टर्ड ऑयल का ही यूज़ कीजिए, इससे टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आता है। तो फ़िश एक तरफ अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं, अब मैं इसे टर्न कर देती हूँ। जब तक दोनों साइड से एकदम क्रिस्पी नहीं होते हैं तो फ़िश को मीडियम टू हाई फ्लेम पे हमें इसे अच्छे से फ्राई कर लेना होगा। फ्रेंड्स मैंने आपको उसमें नमक भी ऐड किया था फ़िश को धोते वक्त, तो बहुत ही अमेजिंग तरीके से स्मेल इसका चला गया है एंड बहुत ही अमेजिंग सा ये क्रिस्पी सा हमारा फ़िश फ्राई बनकर रेडी हो चुका है। एक बैच मैंने फ्राई कर लिया है, उसी तरह से दूसरे बैच को भी मैं डाल दूंगी। देखिए ज़रा भी फ़िश टूटे नहीं हैं एंड ये बहुत ही अच्छे से आपको धुले हैं एंड आपको मसाले का जो कॉम्बिनेशन है वो एकदम परफेक्ट है। तो मसाले अच्छे से आप डालिएगा, मैरिनेट अच्छे से कीजिएगा तो फ़िश फ्राई बहुत ही अमेजिंग और विदाउट एनी स्मेल बनने वाली है। तो इस फ़िश फ्राई को आप एज it is भी खा सकते हैं एंड इसको ग्रेवी में भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए बनकर रेडी है, बहुत ही अमेजिंग सा हमारा फ़िश फ्राई जिस मैंने आपके साथ शेयर किया कि फ़िश को कैसे धोते हैं बहुत ही परफेक्ट तरीके से विदाउट एनी स्मेल। और मैंने आपके साथ सीक्रेट इंग्रेडिएंट भी शेयर किया कि उस किस चीज़ को आप डालिएगा तो फ़िश का स्मेल एकदम से चला जाएगा। तो फ्रेंड्स बनकर रेडी है हमारा परफेक्ट सा रोहु फिश फ्राई, जिस मैंने अच्छे से इसको धोया भी, आपके साथ शेयर भी किया, फ़िश फ्राई भी की भी रेसिपी शेयर की। तो I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आया होगा। फ्रेंड्स अगर पसंद आएगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा और कमेंट कीजिएगा कि आपको ये पूरी रेसिपी कैसी लगी। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा, हेल्दी रहिएगा और मुझे बहुत सारा प्यार दीजिएगा। तो देखिए एकदम परफेक्ट सा ये फ़िश फ्राई बनकर रेडी हो चुका है बिना टूटे हुए। और जो भी बच्चे आपको फ़िश नहीं खाते हैं क्योंकि उसमें कांटे होते हैं तो ये पेटी उन्हें ज़रूर दीजिएगा। ये बहुत ही ईजिली इसमें से कांटे निकल जाते हैं एंड बहुत ही आपको ये टेस्टी भी लगता है क्योंकि कांटे बहुत कम होते हैं तो बच्चे बहुत शौक से खाते हैं। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।